तो दोस्तों JK I T Mantra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम नया टॉपिक लेकर उपस्थित हुए हैं और ये टॉपिक रहेगा कन्वर्टर का। कन्वर्टर क्या होते हैं, इसका प्रयोग क्यों किया जाता है और कितने प्रकार के होते हैं, डिटेल से वीडियो में बात करेंगे। ये हमारा इंट्रोडक्शन क्लास रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको इसी प्रकार की वीडियोज यहाँ मिलती रहती है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कन्वर्टर क्या होता है और इसका प्रयोग क्यों किया जाता है, आखिर कन्वर्टर की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो कन्वर्टर का परिचय पढ़ लेते हैं, यानी कि कन्वर्टर होते क्या हैं। एसी को डीसी में बदलने वाली युक्ति या मशीन कन्वर्टर कहलाती है। तो वे सभी मशीनें जो एसी सप्लाई को यानी कि अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदल सकती हैं कन्वर्टर कहलाती हैं, उन्हें हम कन्वर्टर कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने वाली युक्ति या मशीनें कन्वर्टर कहलाती है। अब हमारे पास ये क्वेश्चन है कि प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने की आवश्यकता क्यों है। हम एसी सप्लाई से कौन से कार्य नहीं कर सकते ताकि हमें डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करने की आवश्यकता होती है। डीसी सप्लाई के वे कौन कौन से कार्य हैं जिसके लिए हमें डीसी की आवश्यकता होती है जो एसी सप्लाई से नहीं किए जा सकते। तो कई ऐसे कार्य हैं जो एसी सप्लाई से नहीं किए जा सकते, उसके लिए हमें डीसी सप्लाई की आवश्यकता होती है। और डीसी सप्लाई का उत्पादन वितरण ये महंगा होता है, इसलिए डीसी सप्लाई का उत्पादन नहीं किया जाता, उसे एसी से डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। एसी सप्लाई का जो उत्पादन होता है, वितरण होता है, वह डीसी की अपेक्षा सस्ता रहता है, इसलिए हम एसी सप्लाई का उत्पादन करते हैं और डीसी में उसे कन्वर्ट करते हैं। अब डीसी सप्लाई के कार्य कौन-कौन से हैं? इलेक्ट्रोप्लेटिंग, धातु शोधन, बैटरी चार्जिंग, आर्क वेल्डिंग और हमारे घरों में जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं उनके प्रचालन के लिए हमें डीसी सप्लाई की आवश्यकता होती है। ये डीसी सप्लाई के कार्य होते हैं जिनके लिए हमें एसी को डीसी में बदलना पड़ता है। अब बात आती है कि कौन-कौन सी वे मशीन है, कौन-कौन सी वे युक्तियां हैं जिनसे हम एसी सप्लाई को डीसी में बदल सकते हैं। तो आप सभी को पता होगा कि एक तो होता है rotary converter, दूसरा होता है मोटर जनरेटर सेट जिसे हम कहते हैं MG set, motor generator set MG set, और तीसरा होता है मेटल रेक्टिफायर।
तो ये तीन युक्तियाँ होती हैं जिनसे हम एसी को डीसी में बदल सकते हैं। अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए हम तीन युक्तियों या तीन मशीनों का प्रयोग कर सकते हैं। तीन विधियाँ समझ लीजिए हमारे पास है जिनसे हम एसी को डीसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। पहली है रो, rotary converter, दूसरी है एमजी सेट और तीसरी होती है मेटल रेक्टिफायर, जिसे हम हिंदी में कहते हैं दिष्टकारी। तो देख लेते हैं कि तीनों में अंतर क्या होता है। सबसे पहले हम तीनों में अंतर देख लेते हैं कि rotary converter, एमजी सेट और तीसरा होता है रेक्टिफायर, इन तीनों में अंतर क्या क्या है, कौन सा अच्छा रहता है और कौन महंगा है। इस प्रकार से हम तीनों में अंतर देखेंगे, यानी कि एक प्रकार का ये एनालिसिस रहेगा। कन्वर्टर से संबंधित ये जानकारियां हैं, ये तीनों के नाम हैं और इस प्रकार से हम एनालिसिस करने वाले हैं। पहला है मूल्य। मूल्य के आधार पर एमजी सेट अधिक महंगा रहता है, rotary converter महंगा रहता है और रेक्टिफायर सस्ता रहता है, यानी कि ये बेस्ट रहेगा। यदि हम मूल्य की दृष्टि से देखें तो रेक्टिफायर हमारे लिए एकदम बेस्ट रहेगा। मशीन में देखें तो एमजी सेट में दो मशीन होती है, एक होता है एसी मोटर और एक होता है डीसी जनरेटर, यानी कि दो मशीनें होती है। यदि दो मशीनें होगी तो वह ज़्यादा स्थान घेरेगी, यानी कि स्थान की भी आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। एक से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में भी परेशानी होगी। दूसरा है rotary converter, ये एक ही मशीन होती है rotary converter, और ये जो रेक्टिफायर होता है ये एक प्रकार की युक्ति होती है, इसमें कोई भी घूमने वाला पार्ट ही नहीं होता, यानी कि मूविंग पार्ट होता ही नहीं है। तीसरा है शोर। शोर की दृष्टि से देखें तो एमजी सेट बहुत अधिक शोर करते हैं, rotary converter मशीन है तो शोर तो करता है पर एमजी सेट से कम शोर करता है और रेक्टिफायर बिल्कुल भी शोर नहीं करता। आगे हम दक्षता की बात करते हैं, यानी कि इफिशियंसी की बात की जाए तो एमजी सेट की इफिशियंसी कम होती है, rotary converter की भी कम होती है, लेकिन रेक्टिफायर की होती है 95% एफिशिएंसी मानी जाती है, यानी कि पचानवे परसेंट दक्षता होती है रेक्टिफायर की। अब यदि स्थान की बात करें कि इस स्थान कौन अधिक घेरता है तो एमजी सेट बहुत अधिक स्थान घेरता है, यानी कि दो मशीनें होगी तो स्थान अधिक घेरेंगे। Rotary converter है कि एक सिंगल मशीन है, कम स्थान घेरेगी, और ये जो हमारा रेक्टिफायर होता है ये बहुत ही निम्न स्थान यानी कि नगण्य स्थान के बराबर स्थान घेरता है।
अनुरक्षण लागत देखें, यानी कि देखभाल का खर्चा देखें तो एमजी सेट और rotary कन्वर्टर दोनों में अधिक रहता है, जबकि रेक्टिफायर में निम्न खर्चा आता है। पावर फैक्टर एमजी सेट और रेक्टिफायर एमजी सेट और rotary कन्वर्टर का कम रहता है, जबकि रेक्टिफायर का अच्छा पावर फैक्टर माना जाता है। तो ये थे तीनों में डिफरेंस। तो सबसे अच्छा रेक्टिफायर रहता है और एमजी सेट और इनके भी अलग अलग लाभ हैं अलग अलग हानियाँ हैं, इसे हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। अब हम तीनों को डिटेल से पढ़ लेते हैं कि रेक्टिफायर क्या होता है, rotary कन्वर्टर क्या होता है और तीसरा एमजी सेट क्या होता है, इनके क्या क्या लाभ हैं, क्या क्या हानियाँ होती है, डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो आज के वीडियो में हम rotary कन्वर्टर को पढ़ेंगे। Rotary कन्वर्टर होता है, ये एक सिंगल मशीन होती है। सिंगल मशीन यानी कि एक मशीन होगी जो एसी को डीसी में बदल सकती है और डीसी को एसी में बदल सकती है। तो rotary कन्वर्टर का यही पॉजिटिव पॉइंट है, प्लस पॉइंट है कि ये एसी को डीसी में और डीसी को एसी में बदलने का गुण रखती है, यानी कि दोनों कार्य कर सकती है। एसी को डीसी में बदल सकती है और डीसी को एसी में बदल सकती है, दोनों कार्य ये कर सकती है। और कोई भी ऐसी मशीन नहीं है, युक्ति नहीं है जो दोनों काम कर सकते हैं। इसका उपयोग वहाँ किया जाता है जहाँ अधिक मात्रा में डीसी पावर की या डीसी सप्लाई की आवश्यकता होती है। यह मशीन दो प्रकार की होती है। रोटरी का अर्थ अर्थ है घूर्णन करने वाली ये युक्ति, यानी कि ऐसी युक्ति जो घूमती है और एक साइड एसी उत्पन्न होती है, दूसरी साइड डीसी, इस प्रकार से युक्ति होती है ये। इस साइड कम्यूटेटर लगा होता है, यानी कि यहाँ डीसी सप्लाई या तो आउटपुट मिलेगी या फिर इनपुट मिलेगी। और इस साइड होता है स्लिप रिंग, यानी कि तीन स्लिप रिंग, दो स्लिप रिंग लगी हो सकती है, जिससे हमें एसी सप्लाई। यदि आप इधर इनपुट में एसी देंगे तो आपको इधर आउटपुट में डीसी मिलेगी, यदि आप इधर इनपुट डीसी देंगे तो आपको इधर आउटपुट में एसी मिलेगी। यदि आप इसे प्राइम मूवर से घुमाते हैं, यानी कि जल टरबाइन, वाष्प इंजन, डीजल इंजन, इनमें से किसी से घुमाते हैं तो आपको स्लिप रिंग की साइड एसी सप्लाई मिलती है और कम्यूटेटर साइड डीसी सप्लाई मिलती है। यानी कि ये प्लस पॉइंट मान लीजिए rotary कन्वर्टर का, जिससे slip ring side AC supply और कम्यूटेटर साइड डीसी सप्लाई दोनों मिलती है। ये दो प्रकार की होती हैं, पहली होती है सिंगल फेज और दूसरी होती है थ्री फेज। तो सिंगल फेज और थ्री फेज को हम डिटेल से नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और JK I T Mantra YouTube channel को सब्सक्राइब करें।